नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि हसनबाग का रहने वाला बिलाल इंटरप्राइजेस का मालक परवेज़ पटेल कि किस तरीके से लोगों को बेवकूफ़ बनाता था, पैसे डबल करने के झांसे देता था और ख़ास बात यह है कि डुप्लीकेट नोट का भी काम करता था, ऐसी सूत्रों से जो जानकारी मिली थी, जिसको लेकर के एटीएस की रेड हुई थी, ये सब कुछ हमने आपको बता दिया। लेकिन अब सवाल ये है कि उसी परवेज़ पटेल के घर पुलिस को गन बरामद हुए, बंदूक बरामद हुए और उसके साथ एक जिंदा कारतूस भी पुलिस को उसके घर से बरामद हुआ। दोस्तों, एटीएस ने जब रेड किया उस समय एटीएस को गन नहीं मिली, लेकिन पुलिस को गन मिली और पुलिस को गन कैसे मिली यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। एटीएस के रेड के कुछ ही दिनों के आसपास तहसील थाना क्षेत्र अंतर्गत मोमिनपुरा में जमील हत्याकांड एक मामला सामने आया। उस हत्याकांड की जब पुलिस ने जांच पड़ताल की, छानबीन कर रही थी, उस समय पता चला कि पुलिस को कि आखिर इन हत्यारों को, जिसने जमील हत्याकांड को अंजाम दिया, इन हत्यारों को आखिर गन किसने दिया, इन्होंने गन किससे खरीदा। जब पुलिस ने पूछताछ की तो एक नाम आया, फिरोज हाजी। पुलिस ने हाजी की जांच पड़ताल की, पुलिस ने हाजी को पकड़ा, अरेस्ट किया। हाजी से जब पुलिस ने पूछताछ की कि आखिर तुमने गन जमील हत्याकांड के हत्यारों के अलावा और किन लोगों को दिया है, तो हाजी ने कुछ अहम खुलासे किए, जिसमें से जमील हत्याकांड के हत्यारों के अलावा भी उसने कुछ लोगों को गन दिया था, यानी कि गन सप्लाई किया था, बेचा था। उसमें से एक नाम तहसील पुलिस को पता चला कि ये परवेज पटेल को भी इसने गन दिया था। और उसके बाद नंदनवन थाना क्षेत्र अंतर्गत रहने वाला परवेज पटेल के घर पे nagpur की तहसील पुलिस ने छापा डाला और ये छापा मारने के बाद परवेज पटेल के घर से दो बंदूक और एक जिंदा कारतूस पुलिस को बरामद हुआ। अब दोस्तों, सवाल ये है कि पुलिस के इस रेड से पहले एटीएस जैसी बड़ी एजेंसी रेड कर चुकी थी। हालांकि परवेज पटेल और पप्पू का घर और ऑफिस एक ही घर एक ही बिल्डिंग में है। घर पे ज़रूरत से अधिक सीसीटीवी कैमरा लगाए रखा है और ख़ास बात तो ये है कि जब एटीएस ने रेड की तो स्वाभाविक सी बात है जिस, जिस बंग-, जिस बिल्डिंग में घर और, अ, ऑफिस दोनों एक साथ हो तो ऑफिस के साथ-साथ एटीएस घर की भी जांच पड़ताल की थी, क्योंकि उसको उसके घर से ही एटीएस, अ, उसको, अ, अपनी गाड़ी में लेकर के पुलिस स्टेशन लेकर गई थी। तो आखिर एटीएस जैसी बड़ी एजेंसी को बंदूक ना मिलना ये अपने आप में एक बड़ा प्रश्न निर्माण करता है। तो फिर क्या एटीएस जैसी जो एजेंसी जो रेड की थी वो सिर्फ नाम मात्र एक दिखावा था या फिर असल में भी कोई कार्रवाई करनी थी? हालांकि एटीएस के हाथ में तो कुछ भी नहीं आया।
लेकिन पुलिस के हाथ में वो चीज़ लग गई जो एटीएस के कार्य प्रणाली पे एक बड़ा प्रश्न निर्माण कर दिया, वो है बंदूक और एक जिंदा कारतूस। फिलहाल परवेज पटेल अभी घूम रहा है, उनके साथियों के बीच भी कुछ अनसुनी हुई है और कुछ मतभेद हैं, ऐसी सूत्रों से जानकारी है। और क्या सच है इसमें फ़िलहाल हम इस पर कोई इस पर कोई पुष्टि नहीं करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर परवेज़ पटेल जैसे लोगों के ऊपर क्या कड़ी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या उनके साथियों के ऊपर कड़ी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या परवेज़ पटेल जैसे लोगों के ऊपर मकोका के तहत कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? ऐसे कई सवाल निर्माण होते हैं। और ख़ास बात तो ये है कि परवेज़ पटेल इस गन का उपयोग लोगों को डराने के लिए, किसी से ज़बरदस्ती प्लॉट हड़पने के लिए, लोगों से पैसा वसूलने के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए उसे गन की ज़रूरत पड़ती थी और इसीलिए वो गन अपने पास रखा था। हालांकि अभी देखने वाली बात यह है कि पुलिस इस पर क्या कार्रवाई करती है, लेकिन कहा जाता है कि अंत एक चीज़, हर चीज़ का एक न एक दिन अंत है और शायद परवेज पटेल का अंत शायद अभी यहाँ नहीं है, अभी बहुत कुछ ऐसी चीज़ें बाकी है जो हम आप तक लेकर आने वाले हैं। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN news पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।